Welcome students. तो complex analysis में आज हमारा लेक्चर 26 है और आज हम सफिशिएंट कंडीशन फॉर differentiability की बात करेंगे। दैट मीन्स आज हम एक ऐसी कंडीशन को फाइंड आउट करेंगे जिससे हम ये बता सकेंगे कि कोई भी फंक्शन किसी भी डोमेन में डिफरेंशिएबल है, ठीक है, तो उससे हमको पता चलेगा कि फंक्शन वो डिफरेंशिएबल है। तो देखिए, अभी तक हमने ये पढ़ा था कि अगर एफ ऑफ जेड हमारे पास कोई भी एक फंक्शन होता है और ये हमें इस फॉर्म में दिया होता है, मीन्स उसके रियल एंड इमेजिनरी पार्ट को हमने सेपरेट किया हुआ है, तो अगर ये फंक्शन हमारे पास क्या है, अगर मैं ये कहता था कि ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है, ठीक है, किसी डोमेन में, तो क्या होता था कि जो you x होता है हमारे पास is equal to V Y and जो यू वाई होता है हमारे पास वो माइनस ऑफ वी एक्स, ये कंडीशन सी आर कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। बट हमने काउंटर एग्जांपल्स भी की थी कि अगर हमारे पास कोई भी एक फंक्शन है, ये अगर वो कंडीशन को सेटिस्फाई करता है किसी पॉइंट पे या डोमेन पे, बट वहां से हम ये इंप्लाइज नहीं कर सकते थे कि जो ये फंक्शन है वो हमारे पास डिफरेंशिएबल होगा। ओके, तो आज हम एक ऐसी ही कंडीशन को देखेंगे जिससे अब हम ये बता सकेंगे कि वो फंक्शन डिफरेंशिएबल है, ठीक है। तो देखिए कंडीशन क्या है कि एफ ऑफ जेड हमारे पास यू ऑफ एक्स और इस फॉर्म में हमारे पास एक फंक्शन दिया हुआ है, वो भी एक डोमेन डी में, और आगे उसने लिखा है कि अगर you and we के पास कॉन्टिन्यूस पार्शियल डेरिवेटिव्स हैं, तो सेकंड कंडीशन क्या है कि यू और वी हमारे पास क्या है, इसके रियल एंड इमेजिनरी पार्ट हैं, और इनके जो you we हैं इनके पार्शियल डेरिवेटिव एग्जिस्ट करने चाहिए, that is U X U Y exist करना चाहिए, वी एक्स वी वाई भी हमारे पास वो एग्जिस्ट करने चाहिए, और साथ में वो क्या होने चाहिए, कॉन्टिन्यूस भी होने चाहिए। ओके, तो ये क्या होने चाहिए, कॉन्टिन्यूस भी होने चाहिए, पहले तो वे एग्जिस्ट करने चाहिए उस डोमेन में और उसके बाद वो कॉन्टिन्यूस होने चाहिए। ओके, अगर ये कॉन्टिन्यूस हो गए और उसके बाद ये हमारे पास सी आर कंडीशन को भी सेटिस्फाई कर दे, ये हमारे पास सी आर कंडीशन को भी सेटिस्फाई कर दे, तो क्या होगा कि जो ये फंक्शन है हमारे पास उस डोमेन में डिफरेंशिएबल हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली हमने इसमें क्या किया कि अगर यू ऑफ एक्स हमारे पास कोई भी एक फंक्शन है, ओके, और उसके U X, U Y, V X और वी वाई ये पार्शियल डेरिवेटिव उस डोमेन डी में एग्जिस्ट कर रहे हैं और वो सभी के सभी क्या हैं, उस डोमेन में कॉन्टिन्यूस भी हैं, ठीक है, एंड प्लस वो हमारे पास U x is equal to v y and u y is equal to minus of v x, वो सी आर कंडीशन भी सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो यहाँ से इन दोनों से हम क्या इंप्लाइज कर सकेंगे कि जो ये हमारे पास फंक्शन होगा वो एक डिफरेंशिएबल फंक्शन होगा ऑन डोमेन डी पे। ओके, मतलब कि अगर सिर्फ सी आर कंडीशन से हम ये नहीं कह सकते कि फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा, बट अगर सी आर कंडीशन भी हमारी सेटिस्फाई कर रही है और साथ में जो ये फंक्शन है पार्शियल डेरिवेटिव्स है वो कॉन्टिन्यूस भी हो जाते हैं, तब हम ये बता पाएंगे कि फंक्शन हमारे पास श्योर हो जाएगा कि वो उस डोमेन डी में कॉन्टिन डिफरेंशिएबल होगा। ओके, तो अभी इसकी कुछ हम एग्जांपल्स करते हैं। देखिए एग्जांपल्स के दौरान आपको अच्छे से क्लियर होगा। तो सबसे पहले हमारे पास एक एग्जांपल है कि एफ ऑफ जेड हमें एक फंक्शन दिया हुआ है x square plus iota v square y square, हमारे पास ये एक फंक्शन दिया हुआ है। अब हमने ये चेकआउट करना है कि ये जो फंक्शन है हमारे पास वो एक डिफरेंशिएबल फंक्शन है या नहीं ऑन सी पे। ठीक है, तो सबसे पहले फर्स्ट काम क्या होगा कि हम सी आर कंडीशन दिखाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये लिखते हैं कि हमारे पास इसका रियल पार्ट क्या होगा ये, और इस फंक्शन का जो इमेजिनरी पार्ट होगा वो ये होगा। तो अब हम you x निकालेंगे, वो होगा आपके पास टू एक्स, फिर हम निकालेंगे यू वाई, वो होगा आपके पास ज़ीरो, फिर हम we x निकालेंगे वो ज़ीरो आ रहा है, और फिर हम वी वाई निकालेंगे वो आ रहा है टू वाई। तो हमने देखा कि पूरे के पूरे सी जो हमारे पास एक कम्प्लेक्स प्लेन है उस पूरे के पूरे कम्प्लेक्स प्लेन में ये पार्शियल डेरिवेटिव्स जो है वो एग्जिस्ट कर रहे हैं और ये कॉन्टिन्यूस भी हैं। ठीक है, तो फर्स्ट कंडीशन हमारे पास वैलिड है। उसके बाद हम देखते हैं सी आर कंडीशन देखते हैं। तो सी आर कंडीशन के लिए क्या करेंगे, u x is equal to v y, that is two x किसके इक्वल होना चाहिए। तो यहाँ से क्या इंप्लाइज होगा कि ये कंडीशन तभी वैलिड होगी जब x किसके इक्वल हो जाएगा y के, और जो हमारे पास u y है वो हमारे पास माइनस ऑफ we x ये इक्वल आ रही है। ठीक है, तो दैट मीन्स जो हमारे पास फंक्शन है डिफरेंशिएबल है वो किन पॉइंट्स पे डिफरेंशिएबल होगा, जहां पर x is equal to y होगा। मतलब कि सिर्फ इन्हीं पॉइंट्स पे ये फंक्शन है वो हमारे पास पॉसिबिलिटी है कि डिफरेंशिएबल हो सकता है। ठीक है, सी आर कंडीशन से हमारे पास अगर हम सिर्फ सी आर कंडीशन की बात करें तो वहां से हमारे पास ये हुआ कि अगर ये मेरे पास कम्प्लेक्स प्लेन है, ठीक है, और x is equal to y कहाँ पर होता है, दिस लाइन, y is equal to x. अगर हम सिर्फ सी आर कंडीशन की बात करते तो क्या होता कि हम सिर्फ ये बोल सकते थे कि जो ये मेरे पास फंक्शन है वो सिर्फ इस लाइन के ऊपर ही डिफरेंशिएबल हो सकता है, अभी भी श्योरिटी नहीं है, ठीक है, अगर हम सिर्फ सी आर कंडीशन की बात करेंगे। बट अगर इस रिजल्ट का अगर हमको पता है कि अगर उसके पार्शियल डेरिवेटिव्स जो हैं वो इस पूरी की पूरी लाइन पे कॉन्टिन्यूस भी हैं और एग्जिस्ट भी कर रहे हैं, तो दोनों को कंबाइन कर कर अब हम ये बता सकेंगे कि जो ये मेरे पास फंक्शन है एफ ऑफ जेड वो क्या है, डिफरेंशिएबल होगा when y is equal to x होगा, ठीक है। मतलब कि सिर्फ इन्हीं पॉइंट्स पे फंक्शन जो है वो डिफरेंशिएबल हो सकता है। अगर आपको z की फॉर्म में लिखना है तो आप ऐसे लिखेंगे कि x plus iota y that means one plus iota into x. It means हमारे पास ये पॉइंट्स आ जाएंगे z is equal to one plus iota x, इन पॉइंट्स पे ही हमारा जो फंक्शन है वो डिफरेंशिएबल होगा, इसके अलावा कहीं पर भी ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा। अब हम इसी की एक सेकेंड एग्जांपल लेते हैं। देखिए सेकेंड एग्जांपल हमारे पास गिवन है f of z is equal to x square plus y square plus iota x y. Okay, तो यहाँ से हमारे पास जो इसका रियल पार्ट आएगा वो आएगा आपके पास x square plus y square और इमेजिनरी पार्ट आएगा आपके पास एक्स वाई। तो अब हम इसके पार्शियल डेरिवेटिव्स निकालते हैं, तो ये आएगा आपके पास टू एक्स, यू वाई आएगा आपके पास टू वाई। पार्शियल डेरिवेटिव इसका निकालते हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, आपके पास वाई आएगा, अगर वाई निकालेंगे तो आपके पास एक्स आएगा। ओके, तो दैट मीन्स पार्शियल डेरिवेटिव तो हमारे पास एग्जिस्ट कर रहे हैं पूरे के पूरे कॉम्प्लेक्स प्लेन पे और वो कॉन्टिन्यूस भी हैं। तो अब बात करते हैं हम सी आर कंडीशन की। तो सी आर कंडीशन के लिए सबसे पहले u x is equal to v y, that is two x is equal to x के इक्वल होना चाहिए। तो यहाँ से ये चीज़ आएगी और एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ से आपके पास x is equal to zero. तो यहाँ से कंडीशन बनी कि x हमारे पास क्या होना चाहिए, ज़ीरो के इक्वल होना चाहिए। अब हम u y is equal to minus of v x apply करेंगे और यू वाई है हमारे पास two y is equal to minus of v x, वो ये पड़ा है। तो यहाँ से आपके पास आएगा three y equal to zero और यहाँ से भी वाई क्या आएगा, ज़ीरो। तो डैट मीन्स क्या हुआ कि अगर हम सी आर कंडीशन की बात करें अकेले, तो सी आर कंडीशन से हमें ये मिला कि जो फंक्शन है हमारे पास वो सिर्फ x is equal to zero और y is equal to zero पे डिफरेंशिएबल हो सकता है। अभी भी कंफर्म नहीं हुआ, वो सिर्फ डिफरेंशिएबल हो सकता है। इन दो इस पॉइंट्स के अलावा कभी भी डिफरेंशिएबल नहीं होगा। डैट मीन्स सिर्फ और सिर्फ इस पॉइंट के पे हमारे पास अभी पॉसिबिलिटी है कि फंक्शन डिफरेंशिएबल हो सकता है। ठीक है, तो पॉसिबिलिटी है, तो अब हम हमारा ये वाला रिजल्ट यूज़ करेंगे कि इसके जो पार्शियल डेरिवेटिव्स हैं वो इस पॉइंट पे एग्जिस्ट भी कर रहे हैं और वो कॉन्टिन्यूस भी हैं। तो डैट मीन्स इसके जो u x, u y, v x and v y, जो ये पार्शियल डेरिवेटिव्स हमने लिए वो भी इस पॉइंट पे कॉन्टिन्यूस हो गए। ठीक है, तो डैट मीन्स अब हम ये श्योरिटी के साथ बोल सकते हैं कि जो एफ ऑफ जेड हमारे पास ये फंक्शन है वो डिफरेंशिएबल होगा only at z is equal to zero पे। डैट इज सिर्फ ओरिजिन पे ही ये फंक्शन हमारे पास डिफरेंशिएबल होगा। ठीक है, तो देखिए कितना इंपॉर्टेंट रिजल्ट है हमारे पास। सी आर कंडीशन हमको ये बताता है कि किन किन पॉइंट्स पे डिफरेंशिएबल होता है। ठीक है, और ये रिजल्ट हमको ये बताता है कि श्योरिटी देता है कि इन पॉइंट्स पे वो हो सकता है अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई करे। ओके।